झारखंड में एक बार फिर झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी झामुमो गठबंधन सरकार बनाने वाला है। झामुमो की जीत के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ दिल्ली दौरे पर हैं। आज यानी 26 नवंबर को उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। पीएम मोदी से मिलने से पहले हेमंत और उनकी पत्नी केंद्रीय गृह मंत्री amit shah से मिलने संसद भवन पहुंचे थे। गृह मंत्री amit shah से मिलने के बाद हेमंत सोरेन ने कहा कि आप सभी को नमस्कार। आने वाले दिनों में भी बैठकें होंगी, बहुत सारी बातें हैं, हमें अपनी सरकार बनानी है, हम यहाँ आशीर्वाद के लिए आए हैं। आप एक बार सुन लीजिए कि हेमंत सोरेन ने क्या कहा।
प्रचंड जीत के बाद आए हैं, क्या कहेंगे आज amit shah जी से मुलाकात हुई है?
आप सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
हाँ, आज मुलाकात हुई है सर, विषय क्या रहा?
आगे भी मुलाकात होगी।
नहीं, इनविटेशन देने आए थे सर?
बहुत सारी बातें हैं, अभी तो हम लोग का सरकार बनना है, इसके लिए हम लोगों ने ब्लेसिंग्स के लिए हम लोग आए।
हाँ,
यही नहीं, इससे पहले हेमंत सोरेन और उनकी पत्नी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मिलने के लिए उनके आवास भी पहुंचे थे, जहां उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से भी मुलाकात की। बता दें कि इस महीने हुए विधानसभा चुनाव में झामुमो ने 81 में से 34 सीटों पर जीत हासिल की है। वहीं भाजपा ने 21, आजसू ने एक, लोजपा रामविलास ने एक, झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा ने एक, जनता दल यूनाइटेड ने एक सीट पर जीत हासिल की है। दरअसल झारखंड में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। 28 नवंबर को वे राज्य के 14वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। ये चौथी बार है कि जब वो सीएम पद की शपथ लेंगे। उनके शपथ ग्रहण समारोह में कांग्रेस नेता राहुल गांधी और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव समेत इंडिया ब्लॉक के शीर्ष नेता शामिल हो सकते हैं। झारखंड में हेमंत सोरेन की अगुवाई करने वाले गठबंधन ने लगातार दूसरी बार सत्ता हासिल की और 81 सदस्यीय विधानसभा में 56 सीटें जीती। उन्होंने बरहेट सीट पर भाजपा के गमालियल हेम्ब्रम को उनतालीस हजार सात सौ इक्यानवे वोटों के अंतर से हराया है।
प्रचंड जीत के बाद आए हैं, क्या कहेंगे आज amit shah जी से मुलाकात हुई है?
आप सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
हाँ, आज मुलाकात हुई है सर, विषय क्या रहा?
आगे भी मुलाकात होगी।
नहीं, इनविटेशन देने आए थे सर?
बहुत सारी बातें हैं, अभी तो हम लोग का सरकार बनना है, इसके लिए हम लोगों ने ब्लेसिंग्स के लिए हम लोग आए।
हाँ।
इस पूरी खबर को लेकर आपका क्या कहना है, आपका क्या मानना है, आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके बताइए और देखते रहिए Amar Ujala.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।